तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का मस्ट V.V.I subjective question करने वाले हैं। Very very important subjective question है ये, और 10 चैप्टर का करेंगे। हालांकि इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग 30 चैप्टर तक के सभी Subjective Questions को कंप्लीट कर लिए हैं। क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक में टोटल 40 चैप्टर है और इसके पहले 3 वीडियो में हम लोग 30 चैप्टर, 10-10 चैप्टर करके 30 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। और आज ये आखिरी वीडियो समझिए कि आज का ये आखिरी वीडियो जिसमें हम लोग मात्र 10 चैप्टर बचा हुआ था, तो 10 चैप्टर तक के सभी Subjective Questions को आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे, जो कि मस्ट V.V.I है आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जितना भी मतलब ये आखिरी वीडियो है ना, तो इसके पहला वाला 3 वीडियो और ये वीडियो, ये चारों वीडियो अगर आप लोग देख लेते हैं और सारे Subjective Questions पर आप लोग का कमांड हो जाता है, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि एक भी क्वेश्चन आप लोग फाइनल एग्जाम में छोड़कर नहीं आएंगे। तो ये चारों वीडियो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। अगर पिछला 3 वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग देख लीजिए। Class 12 Urdu new session 2023-24 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, उसी प्लेलिस्ट में सारा वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। हर एक चैप्टर क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का जो मैं पढ़ाई हूँ वहीं पर वीडियो, हो सकता है कि आप लोग प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करेंगे तो स्टार्टिंग में वीडियो नहीं दिखाई दे, क्योंकि जो भी नया वीडियो अपलोड होता है ना तो नीचे चला जाता है, तो आप लोग स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो नीचे मिलेगा वीडियो, ठीक है। स्टार्टिंग में आप लोग को जो मैं चैप्टर पढ़ाई हूँ वो वाला वीडियो मिलेगा, ठीक है। तो अगर आप लोग तीनों वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिए। और ये आखिरी वीडियो है, चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। मतलब इन दसों चैप्टर, कितना चैप्टर से, 31 से लेकर 40, तो जितना भी मैं आप लोगों को क्वेश्चन कराऊंगी रिटर्न आंसर मिलेगा, और रिटर्न आंसर को पढ़कर समझकर आप लोग को ये आइडिया मिलेगा कि आप लोग भी फाइनल एग्जाम में किस तरह से लफ्ज़ों को सजाकर आंसर लिखेंगे, ठीक है। और क्वेश्चन का आंसर मेरे बताने से पहले आप लोग खुद से बताने की कोशिश कीजिएगा, आप लोग खुद चेक कीजिएगा कि आप लोग सभी क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। स्टार्टिंग में आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। So now without any delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है class 12 Urdu must VVI subjective question with answer. और हाँ, एक और चीज़ मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहती हूँ, जैसा कि आप सभी लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मैम ये जितना भी must VVI subjective question answer के साथ करा रही हैं इसका पीडीएफ दे दीजिए। तो वही मैं बात बताना चाहती हूँ, वही कहना चाहती हूँ कि ये जितना भी मैं आप लोगों को V.V.I subjective question answer करा रही हूँ ना, ये सभी क्वेश्चन का आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग टेंशन ना ले, वो भी नहीं तो बिल्कुल फ्री दे दिया जाएगा टेलीग्राम पर। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग जुड़ जाएं। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग को ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाएं और आप लोग को फ्री में ये सारे Subjective Questions जो कि आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। मैं सोच रही थी कि सारा कंप्लीट हो जाने के बाद आप लोगों को एक कंप्लीट पीडीएफ दे दिया जाए, ठीक है ना। तो आप लोग ऐसा ना सोचे कि पीडीएफ नहीं दिया जाएगा। ये जितना भी Subjective Question answer करा रही हूँ, मैं ये सोच रही थी कि सारा Subjective Question कंप्लीट हो जाने के बाद आप लोगों को एक कंप्लीट पीडीएफ दे दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में तो सारा Subjective Question कंप्लीट ही हो जाना है, तो फिर हम आप लोगों को जैसे ही ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा, हम लोग सारा Subjective Question कंप्लीट कर लेंगे, देन उसके बाद से आप लोगों को टेलीग्राम पर फ्री में पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा। आप लोग टेंशन ना लें, ठीक है, बस आप लोग जुड़े रहें और ध्यान से पढ़ाई करते रहें। जितना भी मैं आप लोग को कह रही हूँ करने के लिए, अगर हंड्रेड परसेंट खरे उतरते हैं, हमारी बात को मानते हैं, तो आप लोग को तो उर्दू में एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ को लेकर टेंस मत होइएगा आप सभी लोग, आप लोगों को पीडीएफ दे दिया जाएगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों आप लोगों को पीडीएफ दे दिया जाएगा, वो भी नहीं तो फ्री। चलिए तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए लिखा हुआ है एक सौ छः नंबर सवाल से, एक मिनट रुक जाए, जी हाँ, एक सौ छः नंबर क्वेश्चन से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है ना। तो आज की इस वीडियो से इसी वजह से एक सौ छः नंबर सवाल से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एक सौ छः नंबर क्वेश्चन है कि किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी रही है, यानी कि किस क्रांति में परिवर्तन की रफ्तार बहुत धीमी रही है। तो पुरतशद्दुद इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी होती है, ठीक है। यानी कि किस क्रांति में परिवर्तन की रफ्तार बहुत धीमी होती है, तो क्रांति जो पुरतशद्दुद क्रांति होती है ना, यानी कि अहिंसात्मक, उसमें परिवर्तन की रफ्तार बहुत धीमी होती है। तो ये हो गया आंसर। बस ये जितना भी मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ, ये हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड होना चाहिए। क्वेश्चन पढ़िए, खुद से आंसर देने की कोशिश कीजिए, नहीं दे पा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, मैं आंसर तो लिखी हूँ, पढ़ लीजिए और ध्यान दीजिए कि किस तरह से आंसर लिखा गया है, ठीक है। और उसके बाद से ये सारा चीज़ का पीडीएफ आप लोग को मिल ही जाएगा, तो इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक है। देखिए अगला सवाल पूछा जा रहा है कि कामिल इनकलाब के बाद कौन सी तब्दीलियाँ वाक़ई होंगी, सबक के हवाले से जवाब दीजिए। यानी कि संपूर्ण क्रांति के बाद कौन कौन से परिवर्तन होंगे ये आप लोगों को बताना है। तो कामिल इनकलाब के बारे में जयप्रकाश ने जिस तरह के ख़यालात का इजहार किया है, उनका जो खुतबा कामिल इनकलाब के उन्वान से हमारे निसाब में शामिल है, उसकी रोशनी में अगर इनकलाबी इनकलाब कामयाब की मंजिल को पहुंच जाती है तो उम्मीद है कि समाजी हैसियत में नुमाया तब्दीली आएंगी। मुख्तलिफ़ किस्म की समाजी बुराइयां समाज से ख़त्म हो जाएंगी, जैसे छुआछूत, जात पात और फ़िरका वारियत जैसी बुराइयां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। तो ये होगा जब कामिल इनकलाब यानी कि संपूर्ण क्रांति जो है वो कामयाब हो जाएगा। तो यानी कि संपूर्ण क्रांति के बाद ये सारी तब्दीलियाँ, ये सारे परिवर्तन आएंगे समाज में, सारी बुराइयाँ ख़त्म हो जाएंगी, छुआछूत, जात पात को लेकर जो भेदभाव होता है ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जोश के हम असर तीन शुरा के नाम बताइए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और तीन हम असर शुरा का नाम यहाँ पर दे दिया गया है। पहला है फैज़ अहमद फैज़, दूसरा है जमील मजहरी, तीसरा में है अमीक हनफी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज़िंदानी से क्या मुराद है? तो ज़िंदानी से मुराद जेल में रहने वाले हैं, यानी कि जेल में रहने वाले व्यक्ति को ज़िंदानी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो सुल्तान वक्त का चेहरा बेनूर क्यों हो जाता है? तो जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो वह दुनिया में कोई भी इनकलाब ला सकते हैं, यानी कि कोई भी क्रांति ला सकते हैं और किसी भी ज़ालिम व जाबिर हुक्मरानों की हुकूमत का तख्ता पलट सकते हैं, यानी कि किसी भी ज़ालिम व जाबिर हुक्मरान हो, यानी कि चाहे कोई भी बादशाह हो, ठीक है, कोई भी हुक्म क्यों ना कर रहा हो, जितने भी बादशाह हैं या फिर सुल्तान हैं, उनके तख्ता को पलट सकता है अगर क्रांति हो गया तो। इसलिए इस खौफ से सुल्तान वक्त का चेहरा बेनूर हो जाता है। इसीलिए इस खौफ, इस डर से जो सुल्तान है, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं बादशाह, जो पूरे देश को चलाता है, मुल्क को चलाता है, उसका चेहरा बेनूर हो जाता है ये सारी बात सोचकर और इस खौफ से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक तूफ़ान बला किसके लिए मुंतज़िर है? तो एक तूफ़ान बला शायर के लिए मुंतज़िर है। अगला सवाल है, तूफ़ान बला यानी कि बला की तूफ़ान। पूरा चैप्टर तो मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हुई हूँ ना, तो अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो एक भी क्वेश्चन आप लोगों से छूटा छूटेगा नहीं, हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। सवाल नंबर 112 है कि रात हंसकर शायर से क्या कहती है? रात हंस हंस कर शायर से कुछ कहती है, वही बात आप लोगों को बताना है। पूरी चैप्टर तो मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ। देखिए आंसर में लिखा हुआ है कि रात हंस हंस कर शायर से ये कहती है कि ए दिल के गम पालने वाले और दल के दिल के वहशत वाले शायर, अपने गम और वहशत की कश्मकश से बाहर निकलो और इससे निजात हासिल करो। निजात हासिल करने का तरीका यह है कि रात के वक्त शहर की जगमगाती और जागती सड़कों और झिलमिलाते कुमकुमों का नज़ारा करो, आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारों की फुलझड़ी। खुद रात भी शायर को रुसवाई वाले अम, अमल रुसवाई वाले अमल करने का दावत देती है। तो इस तरह रात कहती है कि ए दोस्त, चल किसी मैखाने में चलते हैं, यानी कि चल किसी शराब खाने में चलते हैं, अगर वहाँ भी पॉसिबल ना हो तो चल तेरे महबूब के काशियाने में चलते हैं, ठीक है ना। और ये जितने भी रुसवाई वाले अमल है, ये सारे काम करने के लिए, सारे अमल करने के लिए रात हंस हंस कर शायर से कहती है। I hope आप लोगों को सब कुछ सारा आंसर पता होगा, बस यहाँ पर लफ्ज़ों को सजा कर आप लोगों को लिख देना है। इतने बेहतरीन ढंग से लिखना है कि कॉपी चेक करने वाला आप लोगों के आंसर को पढ़कर एकदम खुश हो जाए और फुल मार्क्स दे दे, ठीक है। ये सबसे बड़ी कला होती है आंसर लिखने की कला। अगला सवाल देखिए, असर हाजिर के चंगेज़ के साथ शायर क्या सलूक करना चाहता है? तो शायर मौजूदा दौर के चंगेज़ के हाथों से उसका हथियार छीन लेना चाहता है और उसका खंजर तोड़ देना चाहता है। उसके ताज पर जो दमकता हुआ पत्थर है वह उसे भी तोड़ देना चाहता है। शायर का कहना यह है कि इस जालिम और जाबिर चंगेज़ के खंजर को तोड़ने की हिम्मत अगर दूसरों में नहीं है तो मैं ही आगे बढ़कर इस खंजर को तोड़ देना चाहता हूँ। तो इस तरह चंगेज़ के साथ शायर जो है ना सलूक करना चाहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शायर के दिल में गम और वहशत क्यों है? तो शायर के दिल में गम और वहशत इसलिए है कि वह जिस कश्मकश में मुब्तला है उससे निजात हासिल कर लेना चाहता है। रात की जगमगाती जागती सड़कें, झिलमिलाते कुमकुमों में आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारों की फुलझड़ी, गर्ज़ के शहर की रात का हर मंज़र शायर को झिझोड़ देता है। यही वजह है कि शायर के दिल में गम और वहशत पैदा हो गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट देखते हैं। एक सौ पंद्रह नंबर सवाल है कि शायर ने खुद को नाशाद और नाकाम क्यों कहा है। पूरा चैप्टर आप लोग पढ़े हैं, हर एक चैप्टर को एकदम विस्तार से पढ़ाई हूँ। अगर आप लोगों ने पढ़ रखा है तो हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग जानते होंगे और आसानी से दे सकते हैं हर एक क्वेश्चन का जवाब। देखिए लिखा हुआ है कि शायर ने अपने आप को नाशाद और नाकारा इसलिए कहा है कि वह नामुआफ़िक हालात से घबराया हुआ है, इसलिए इस परेशानी में वह अपने गम को वहशत दिल को पुकारता है, यानी कि अपने गम और दिल के वहशत, गम दिल और वहशत दिल को, उसके दिल में क्या है, गम है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है इसी वजह से इस परेशानी में वो अपने गम दिल को और वहशत दिल को पुकारता है और कहता है कि शहर की रात की रंगीनियाँ और इन रंगीनियों में नासाद और नकारा बना हुआ हूँ मैं, और इस सड़कों पर मैं नाशाद और नकारा फिर रहा हूँ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि हैदराबादी उलमा वली का पूरा नाम और जाय पैदाइश के मुतालिक क्या बताते हैं। ये इंपॉर्टेंट सवाल है और इसका जवाब देखिए लिख दिया गया है। हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद और मुकाम पैदाइश जो है वो औरंगाबाद है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पी के बैराग के मानी बताइए। पी के बैराग का मानी होता है महबूब का संन्यास ले लेना। ठीक है, अगला सवाल, तारीख़ अदब में वली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? ये मस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तारीख़ अदब में वली शुमाल और जुनूब के दरमियान यानी उत्तर और दक्षिण के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं। अगला सवाल है कि वली की शायरी की दो खूबियों को वाज़ेह कीजिए। वली की शायरी की पहली खूबी यह है कि उनकी शायरी में तशबीहात और इस्तिआरात का बेहतरीन इस्तेमाल है। ज़ुबान की सतह पर वली के यहाँ हैरत अंगेज़ सादगी और सफाई देखी जाती है। वली के बाद बिल्कुल मौजूदा ज़माने के, वली के बाद, सॉरी बाद नहीं रहेगा, वली के कलाम जो है ना बिल्कुल मौजूदा ज़माने के मालूम होते हैं। वली की शायरी की दूसरी खूबी यह है कि उनमें हिंदुस्तानियत का बहुत ज़्यादा असर है। उनके यहाँ जो अल्फाज मिलते हैं वो ज़्यादातर हिंद आर्याई होते हैं। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल एक सौ बीस नंबर क्वेश्चन है कि रासिख अज़ीम आबादी ने खुसूसन किस किस सन में तबा आजमाई की। तो रासिख अज़ीम सन, यहाँ पर सन रहेगा, सिन्फ रहेगा, किस किस सिन्फ में तबा आजमाई की थी। तो देखिए रासिख ने खुसूसन गज़ल, क़साइद, रुबाइयात और मसनवियात में तबा आजमाई की थी। ठीक है, अगला सवाल कि रासिख किसके शागिर्द थे। तो रासिख जो थे वो मीर तकी मीर के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट थे। अगला सवाल है कि रासिख अज़ीम आबादी ने किन किन शायरों से इस्लाह ली। तो रासिख अज़ीम आबादी ने, देखिए यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, उर्दू टाइपिंग में तो यही मिस्टेक हो जाती है, बट कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इग्नोर कीजिएगा। रासिख अज़ीम आबादी इस तरह से रहेगा, रासिख अज़ीम, ठीक है, यहाँ पर आबादी तो लिखा हुआ है, अलिफ के ऊपर मद रहेगा। रासिख अज़ीम आबादी ने यूँ तो कई शुअरा से अपने कलाम में इस्लाह ली, लेकिन दो उस्ताद जो है उनके नाम खुसूसन खुसूसन एक मिनट रुक जाए, दो उस्तादों के नाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, यानी कि दो उस्तादों का नाम, दो टीचर का नाम यहाँ पर लिया जा रहा है, जिनमें एक मिर्ज़ा मोहम्मद फ़दवी हैं, जिससे रासिख अज़ीमाबादी ने इब्तिदाई शायरी में इस्लाह लिया था। फिर आगे चलकर बादशाह गज़ल मीर तकी मीर की शागिर्दी रासिख अज़ीमाबादी ने इख्तियार की, यानी कि आगे चलकर मीर तकी मीर को अपना उस्ताद बनाया, यानी कि टीचर बनाया, और मीर की शागिर्दी पर रासिख अज़ीमाबादी को फ़ख्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रासिख की मौत कब और कहाँ हुई? तो रासिख अज़ीमाबादी बुढ़ापे में तसव्वुफ़ की तरफ माइल हो गए थे। नामुआफ़िक हालात की शिद्दत के नतीजे में अक्सर बीमार पड़ने लगे थे। आखिरकार अज़ीमाबाद के पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में पैंसठ साल की उम्र में अठारह सौ तेईस ईस्वी में रासिख अज़ीमाबादी का इंतकाल हो गया और मोहल्ला लोधी कटरा में ही इनको मदफून कर दफन कर दिया गया, यानी कि लोधी कटरा में ही मदफून हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीर की तरबियत का जिक्र, एक मिनट रुक जाए, मीर की तबीयत का रासिख अज़ीमाबादी पर, देखिए यहाँ पर रासिख पर रहेगा, रासिख पर क्या असर हुआ, यहाँ पर रज़ाक टाइप हो गया है, ठीक है, यहाँ पर रासिख रहेगा। मीर की तरबियत का रासिख पर क्या असर हुआ? तो मीर की तरबियत का रासिख की शख्सियत पर इतना अच्छा असर हुआ कि उनकी शायरी में असातिज़ा जैसी पुख्तगी आ गई और उनकी शायरी पर मीर का रंग व आहंग छाया रहा। यानी कि टीचर मीर तकी मीर थे तो अपने टीचर जैसे ही जो है ना पुख्तगी आ गई थी उनकी शेर व शायरी में, और अपने टीचर यानी कि मीर तकी मीर के जैसा ही रंग व आहंग छा गया था उनकी शायरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पच्चीस नंबर सवाल कि फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को सौदा ने अपना नमूना बनाया? तो फ़ारसी ज़ुबान में कई शायर ऐसे थे जो कसीदा निगारी के लिए मशहूर हैं। उनमें सिराजुद्दीन अली ख़ां आरजू ऐसे फ़ारसी शायर थे जिनको सौदा ने अपने कसीदा निगारी का नमूना बनाया और अपने कसायद में ख़ान आरजू की कसायद की तकलीद की। एक सौ छब्बीस नंबर सवाल की कसीदा की इब्तिदा किस ज़ुबान में हुई? कसीदे की शुरुआत जो हुई थी सबसे पहले अरबी ज़ुबान में हुई थी। अरबी के असर से कसीदा निगारी फ़ारसी ज़ुबान में पहुंची और फ़ारसी के असर से उर्दू में कसायद का चलन बढ़ा और उर्दू में भी कसीदा लिखा जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कसीदा के अज्जाए तरकीबी क्या है? यानी कि कसीदा में जो चीज़ें होनी चाहिए वो कौन कौन से इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो कि कसीदा में हो रहेगा तभी उसको कसीदा कहा जाएगा। तो देखिए यहाँ पर लिख दिया गया है उर्दू कसायद के अज्जाए तरकीबी वही हैं जो फ़ारसी कसायद के रहे हैं। तो देखिए सबसे पहला है तशबीब, यानी कि कसीदे में तशबीब होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है गुरेज़, और तीसरा पॉइंट है मदा, चौथा पॉइंट है तलब, पांचवा पॉइंट है दुआ। तो ये चार, ये पांचों पॉइंट जो है ना, ये पांचों चीज़ें कसीदे में होनी चाहिए तभी उसको कसीदा कहा जाएगा। लेकिन रिवायती तौर पर इन तमाम अजाए के लिए अलग अलग कवानीन तय किए गए हैं। तशबीब में आमतौर पर कसीदा निगार तमहीद के तौर पर कुछ अशआर कहता है, जिसमें बाज़ अशआर मनाज़िर फ़ितरत से मुताल्लिक़ होते हैं और बाज़ अशआर हुस्न व इश्क से भी मुताल्लिक़ होते हैं। यही वजह है कि कसीदे का यह हिस्सा आगे चलकर शायरी का एक सिन्फ़ हो गया और गज़ल के नाम से मारूफ़ हो गया। कसद का, कसीदे का ये जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट है ना, तशबीब, स्टार्टिंग वाला हिस्सा, यही आगे चलकर गज़ल का रूप ले लिया, गज़ल के नाम से मशहूर हो गया। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। यहाँ पर I hope आप लोग को थोड़ा बहुत समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग आगे जाते हैं, ग्रेजुएशन की पढ़ाई करते हैं और उर्दू सब्जेक्ट को लेते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को पता चल जाएगा। यहाँ पर मतलब ग्रेजुएशन में और डीपली पढ़ाया जाता है ना, तो वहाँ पर बताया गया एकदम डीपली। आगे बढ़ते हैं। खैर इतना डीपली यहाँ पर तो आप लोग के ट्वेल्थ में नहीं पूछेगा, मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है इतना डीपली जाकर पूछता भी नहीं है। अगला सवाल देखिए, 128 नंबर सवाल है कि साथी हाथ बढ़ाना गीत में कितनी बार आया है? तो साथी हाथ बढ़ाना गीत में छः बार आया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। फौलादी है सीने अपने फौलादी है बाहें से क्या मुराद है? तो फौलादी के मानी, फौलाद के मानी लोहा होता है। जिस तरह लोहा सख्त होता है उसी तरह मजदूरों के बाजू और उनके सीने लोहे की तरह सख्त हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, किसके चाहने से चट्टानों में राहें पैदा हो सकती हैं? तो आप लोग जानते हैं मजदूरों के चाहने से चट्टानों में भी राहें पैदा हो सकती हैं। मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें से आप क्या समझते हैं? आंसर में देखिए लिखा गया है, शायर साहिर लुधियानवी ने ज़ेर निसाब गीत के आखिरी बंद में मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें एक मिसरा में इस्तेमाल किया है। पूरा मिसरा इस तरह है कि कब तक मेहनत को, मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें, जिसे शायर ने एक ख़ास पस मंज़र में लिखा है। वो यह है कि हिंदुस्तान में इनकलाब आ रहा था और कारखानों में जदीद मशीनें लगाई जा रही थीं। नतीजा यह हुआ है कि मेहनतकश मजदूरों को अपने काम से ज़बरदस्ती सुबुकदोश होना पड़ रहा था, जिससे रोज़गार के मसाइल पैदा हो रहे थे। इन हालात में मजदूरों में मायूसी और नाउम्मीदी पैदा हो रही थी। उन्हें मजदूरों के लिए लड़ने और उनका हौसला बढ़ाने के लिए साहिर लुधियानवी ने ये गीत लिखा था। हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, 132 नंबर सवाल है कि वली का असल नाम और मुकाम पैदाइश गुजराती मुहक्किकीन की नज़र में क्या है? तो गुजराती मुहक्किकीन यानी कि गुजराती जो रिसर्चर थे उनकी, उनके हिसाब से उनकी नज़र में वली का असल नाम शाह वलीउल्लाह है और मुकाम पैदाइश जो है यहाँ पर तो एक मिनट, मुकाम पैदाइश यहाँ पर लिखा ही नहीं गया है। वैसे मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ तो वहाँ खैर बताई हूँ और आप लोग कमेंट में बता दीजिए। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, रश्क के ची से आप क्या समझते हैं? रश्क के ची से मुराद चीन के महबूब की खूबसूरती की मिसाल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब की ताबीर क्या है? तो इसकी ताबीर है मुल्क की आज़ादी। नेक्स्ट क्वेश्चन 135 नंबर सवाल है कि जोश की पांच तसानीफ़ के नाम बताइए। तो पांच तसानीफ़ यानी कि पांच क्रिएशन के नाम यहाँ पर लिख दिया गया है। पहले, पहला है रूह अदब, दूसरा है नक्शो निगार, और तीसरा है यादों की बारात, चौथा है शोला व शबनम और पांचवा है हर्फ हिकायत। तो ये पांच तसनीफ़ यहाँ पर लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल 136 नंबर सवाल है कि वेदांत का फ़लसफ़ा विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में पेश किया था? तो अमेरिका के शहर शिकागो में पेश किए थे वेदांत का फ़लसफ़ा, फिलॉसफी नेक्स्ट क्वेश्चन, बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए। तो बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम है दाना वदाम। वबा पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को कौन सा ओहदा हासिल हुआ? तो वबा पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को लेफ्टिनेंट कर्नल का ओहदा हासिल हुआ, पोस्ट मिला था। हर मुल्क हर हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है? तो हर मुल्क मुल्क मास्त से मुराद सारी ज़मीन हमारी है है ठीक है। हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब क्या होता है? सारी ज़मीन हमारी है। अगला सवाल है कि बाग बहार में कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है? बहुत ही आसान सवाल है। बाग बहार में चार दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है। तो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक का टोटल चालीस चैप्टर है ना, चालीस का चालीस चैप्टर का must V V I subjective question complete हो जाता है। यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के बुक का total must V V I subjective question आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो चलिए I hope आप लोग को आज के इस वीडियो में मैं जितना भी क्वेश्चन आंसर कराई वो हर एक क्वेश्चन आंसर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो इसके अगले वीडियो में उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ। और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में भी लिखकर ज़रूर बताइए और लाइक कर दीजिए। लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके, उनका भी भला हो। ठीक है, अब देखिए आगे क्या होता है। आगे आप लोगों का सब्जेक्टिव होगा कि ऑब्जेक्टिव होगा। अभी मैं आप लोगों को एक सेपरेटली दो नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूंगी, उसके बाद से तीन नंबर वाला और पाँच नंबर वाला। अब आगे क्या करना है वो आप लोगों को मैं बता ही दूंगी, बस आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, बहुत जल्द वीडियो अपलोड होगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।